वेल गाइस, इस वाले वीडियो में मैं Amazon pay ICICI bank credit card का एक साल का एक्सपीरियंस बताऊंगा और इन एक सालों में मैंने क्या क्या नहीं किया इसमें। देखो ऑब्वियसली मैंने अमेज़न से शॉपिंग तो किया ही है, साथ ही साथ मैंने इसको यूज़ करके पेट्रोल भरवाया, बाहर भी मतलब रेस्टोरेंट में खाना भी खाया और अदर मतलब मर्चेंट में बहुत सारे पेमेंट्स वगैरह की हैं। पिछले एक सालों में बहुत ज़्यादा मैंने यहाँ पे खर्च किए हैं और अबाउट सारे के सारे एक्सपीरियंसेस मेरे हो गए हैं, तो उसके बेसिस पे मैं आपको पूरा कंप्लीट रिव्यू देने वाला हूँ। तो गाइस, इससे आपको होगा ये, अगर कोई नया यहाँ पे अप्लाई करा हुआ है और उनको नया नया कार्ड मिला हुआ है तो उनको आइडिया हो जाएगा क्या क्या उनको करना है, क्या नहीं करना है। साथ ही साथ अगर आप अप्लाई करना चाहते हो तो उसके ऊपर भी आपको प्रॉफिट हो जाएगा। तो बेसिकली कुछ पार्ट्स में इसको डिवाइड कर दिया है मैंने। जैसे कि सबसे पहले तो मैं इसके रिवार्ड्स पॉइंट्स के बारे में बात करूंगा कि क्या क्या रिवार्ड्स पॉइंट्स आपको मिल जाते हैं इसमें, और साथ ही साथ जो है इसके चार्जेस वगैरह। देखो चार्जेस वगैरह जो है ना वो आपको वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, आप उसको ध्यान से सुनना, ठीक है। और उसके बाद आप जानोगे कि मेरा एक्सपीरियंस में क्या रहा, बैड रहा, अच्छा रहा, बुरा रहा, वो थोड़ा सा बात करूंगा। फिर हम बात करेंगे इसका एलिजिबिलिटी क्या है और उसके बाद एंड पार्ट में मैं अपना ओपिनियन देने वाला हूं। मेरा ओपिनियन क्या है, आपको अप्लाई करना चाहिए नहीं करना चाहिए। Without wasting time let get jump into the video. तो देखो सबसे पहले बात करेंगे रिवार्ड्स पॉइंट्स की। अब सबसे बड़ा जो रिवार्ड्स पॉइंट्स आपको मिल जाता है वो है, अगर आप यहां से अमेज़न से कुछ भी शॉपिंग वगैरह करते हो तो वहां पे आपको 5% का जो है रिवार्ड मिल जाता है, मतलब कैशबैक मिल जाता है अमेज़न पे के वॉलेट में, ठीक है। अब ये किसको मिलता है, जो अमेज़न प्राइम का मेंबर है, ठीक है। साथ ही साथ अगर आप जो है यहाँ पे अमेज़न प्राइम मेंबर नहीं हो तो आपको स्ट्रेट तीन परसेंट का मिलेगा। तो तीन परसेंट भी कम नहीं होता। अगर आप यहाँ से एक लाख का कोई भी चीज़ें खरीदते हो, समझ लो कि आपने एक आईफोन खरीदा जो प्रो है वो तो एक लाख उन्नीस हज़ार का आ जाता है, तो वहाँ पे आपको स्ट्रेट जो है मतलब तीन चार हज़ार का डिस्काउंट, तीन हज़ार समथिंग का डिस्काउंट आपको मिल जाएगा अगर आप प्राइम मेंबर नहीं है। और अगर आप प्राइम मेंबर हैं तो आपको पाँच हज़ार प्लस का जो है वहाँ पे रिवार्ड मिल जाएगा। तो बड़ा चीज़ कुछ भी खरीद रहे हो तो आप सबसे पहले चेक कर लेना कि आप अमेजॉन प्राइम मेंबर आपको फ्री में मिल रहा है कि नहीं एक महीने का। और नॉर्मली हर एक ईयर में एक एक बार जो है अमेजॉन प्राइम फ्री में एक महीना मिल ही जाता है। मेरे को तो मिल जाता है, किसी और को मिलता है कि नहीं कमेंट करके जरूर से बताना, ठीक है। अब बात करें इसकी तीसरी जो रिवार्ड पॉइंट्स की, तो देखो यहाँ पे जो अगर आप अमेजॉन पे के होम पेज पे जाओगे तो वहां पे देखोगे हंड्रेड प्लस इनके पार्टनर है। तो उन सभी में अगर आप कोई भी एक्सपेंड करते हो, मतलब कोई भी खर्चा वहां पे करते हो, तो आपको स्ट्रेट जो है उसका two percent cash reward Amazon Pay के वॉलेट में ऐड हो जाएंगे मंथ के एंड में। उसके बाद आपको और भी मिल जाते हैं अगर आप बाहर इस वाले कार्ड को कहीं पर भी यूज कर रहे हो, कोई दुकान में चले गए, वहां पे स्वाइप अप किया, रेस्टोरेंट में गए, उस पर वहां पे आप खाना खा लिए और वहां पे भी पेड कर दिए, मतलब इस वाले कार्ड का इस्तेमाल किया, और साथ ही साथ मतलब इतने सारे जैसे कि इंश्योरेंस वगैरह खरीदा, पेमेंट मेथड में इसको यूज किए, उसके बाद मतलब टिकट वगैरह बुकिंग किए किसी थर्ड पार्टी वेबसाइट से, तो आप जो भी काम करो तो उन सभी में आपको स्ट्रेट वन परसेंट का रिवार्ड मिलता है, वो भी अमेज़न पे वाले सेक्शन में। तो सारे पैसे जो है आपके अमेज़न पे वाले सेक्शन में ही जाएगा। और देखो यहाँ पे कुछ में आपको नहीं मिलता। आप अमेज़न पे के सेक्शन में जाके अगर आप गोल्ड खरीदते हो इसको इस्तेमाल करके तो आपको कोई भी रिवार्ड नहीं मिलेगा। इस टाइप का मतलब कुछ केसेस में जो है आपको रिवार्ड नहीं मिलते। एक रुपए अगर आपने कहीं पर भी खर्च करा ना तो उसका आपको रिवार्ड मिलेंगे। तो ये तो था रिवार्ड का सेक्शन। तो अब चलिए हम चलते हैं अगले पार्ट में, जिसमें जो है मैं आपको बताऊंगा कि यहाँ पे आपको क्या-क्या चार्जेस देने पड़ते हैं, चार्जेस क्या है, और ये वेरी इंपॉर्टेंट है, आपको जानना ही है। अगर आप अप्लाई कर रहे हो या फिर यूज कर रहे हो तो आपको ये जानना बहुत जरूरी है, आपको ये सारे खर्चे नहीं करनी है, ठीक है। तो यहाँ पे देख सकते हो हम जो है चार्जेस वाले सेक्शन में आ गए हैं। देख सकते हो एक नंबर में अगर आप कार्ड को अप्लाई कर रहे हो तो आपको कोई भी चार्जेस देने की जरूरत नहीं पड़ती। उसके साथ साथ आपको पर ईयर के हिसाब से जो भी चार्जेस है वो भी आपको देने नहीं पड़ते हैं। जैसे कि हर एक कार्ड में ऐसा नहीं होता, मैक्सिमम कार्ड में जो है आपको मतलब पर एनम के हिसाब से फाइव हंड्रेड से लेकर हज़ार रुपए के बीच में ऐसा कुछ पे करना पड़ता है, तो वो हैवी हो जाता है पर ईयर के हिसाब से। लेकिन यहाँ पे आपको लाइफ टाइम फ्री मिलेगा, ठीक है। कभी भी कोई भी चार्जेस मतलब कोई भी एनुअल चार्जेस नहीं देना पड़ेगा और ज्वाइनिंग चार्जेस तो है ही नहीं। तो ये दो तो गया। अब चलिए मैं आपको बताता हूं, अगर आप ओवरड्यू हो जाते हो, देखो ओवरड्यू होने पर जो है यहाँ पे चार्जेस बहुत ज़्यादा है, हैवी चार्जेस है, ठीक है। तो ये चार्जेस आपको वेव अप करना ही पड़ेगा। देखो ये आपको जाना बहुत इंपॉर्टेंट है। यहाँ पे देख सकते हो जो पहला वाला सेक्शन है overdue interest on extended credit, ठीक है। तो सबसे पहला ऑप्शन के बारे में हम यहाँ पे देखते हैं। देखो यहाँ पे मंथली रेट जो है 3.5 टू 3.8%। तो आप समझ सकते हो अगर आप ओवरड्यू हो जाते हो एक महीने में आप जितना खर्च करते हो ना उसका 3.5 टू लेकर 3.8% एक महीने में देना पड़ेगा। और पर ईयर के हिसाब से अगर हम उसको कैलकुलेट करें तो देख सकते हो 42% से लेकर 45.6%, ठीक है। तो भूल से भी ओवरड्यू मत होना। यहाँ पे देखो लेट पेमेंट चार्जेस, ठीक है। तो किसी मंथ में आपने जो खर्च करा पचास रुपए का किसी का रिचार्ज कर दिया, that's it, तो पचास रुपए का जो है आपको कोई चार्जेस नहीं देना पड़ता है अगर आप ओवरड्यू होते हो। एक सौ रुपए से ऊपर जब जाता है तभी आपके ओवरड्यू के चार्जेस लगते हैं, ठीक है। तो यहाँ देख सकते हो एक सौ रुपए से मतलब हंड्रेड रुपीज से फाइव हंड्रेड रुपीज के अंदर अगर आप ओवरड्यू होते हो तो आपको मिनिमम चार्ज जो है हंड्रेड रुपीज आपको देना ही पड़ेगा। और उसके बाद देख सकते हो पाँच सौ एक से लेकर दस हजार के अंदर अगर आप ओवरड्यू होते हो तो आपको मिनिमम जो चार्ज है वो 500 आपको देना पड़ेगा। और मोर देन 10,000 तो आपको 750 तो मिनिमम से देना पड़ेगा। उसके ऊपर आप जितना ज़्यादा खर्च करोगे उसका जो है पर मंथ के हिसाब से 3.5 से लेकर 3.8 परसेंट आपको देना पड़ेगा। देखो 3.5 परसेंट किसका आता है 3.8 परसेंट किसका आता है, वो आपके जो है प्रोफाइल पे डिपेंड करेगा। जो ज़्यादा अच्छा पेमेंट करता होगा उसका थोड़ा कम पड़ेगा, मतलब हो सकता है एवरी मंथ जो है अच्छे से पेमेंट करता है लेकिन इस मंथ में थोड़ा गड़बड़ी आ गया तो उसका जो है कम से कम परसेंटेज लगेगा। और आप हर महीने में मतलब ओवर ड्यू हो जाते हो तो उस केस में आपको परसेंटेज ज़्यादा देना पड़ेगा, ठीक है। और यहाँ पे कैश एडवांस के बारे में दिया गया है, देख सकते हो यहाँ पे इंटरेस्ट ऑन कैश एडवांस, ठीक है, 3.5 से लेकर 3.8 परसेंट आपको, मतलब अगर आप कैश एडवांस लेते हो तो समझ लो कि आपने जो है एटीएम से पैसे निकाला क्रेडिट कार्ड का इस्तेमाल करके, तो उस केस में आपको पर मंथ के हिसाब से 3.5 से लेकर 3.8 परसेंट पर मंथ के हिसाब से आपको देना पड़ेगा इंटरेस्ट, ठीक है। और आपको जो है मतलब पर इनाम के हिसाब से तो आपको पता ही है। और क्या आता है, अगर आप कैश निकालते हो, एक बार कैश निकालोगे आपको तीन सौ रुपए मिनिमम चार्ज पड़ जाएगा। सौ रुपए से लेकर आप कितना भी रुपए निकालो, ठीक है, मिनिमम आपको तीन सौ रुपए का चार्जेस पड़ेगा ही पड़ेगा। अब ये तो मिनिमम चार्जेस है। अब देखो आपने ज्यादा पैसे निकाला एटीएम से तो आपको 2.5 परसेंट देना पड़ेगा जितना पैसा निकालोगे। समझ लो एक लाख आपने निकाला, आपका जो है एक लाख आप निकाल सकते हो, आपके पास लिमिट है, ठीक है। तो उस केस में आपको 2500 का ओनली विड्रॉ चार्ज देना पड़ेगा, ठीक है, ओनली विड्रॉ चार्ज, ठीक है। तो विड्रॉ जब भी करोगे मतलब ये चार्ज सबसे पहले देना पड़ेगा, कट जाएगा। उसके बाद आपके मंथ के हिसाब से 3.5 से लेकर 3.8 परसेंट तो मतलब फिक्स ही है, ठीक है। तो ये चार्जेस तो आपको देना ही पड़ेगा, तो ये ध्यान में रखना पैसे निकालते वक्त, ठीक है। अब आते हैं दूसरे में। देखो यहाँ पे अगर आप ड्राफ्ट डायल करते हो तो आपको यहाँ पे थ्री परसेंट का चार्जेस देना पड़ेगा। जितने का ड्राफ्ट बनेगा उसका थ्री परसेंट आपको देना पड़ेगा। एक लाख का बना तो उसका थ्री परसेंट मतलब तीन हजार रुपए आपको देना पड़ेगा। और मिनिमम जो होगा वो तो तीन सौ रुपए होगा ही होगा। समझ लो आपका अमाउंट बहुत कम है, उसके हिसाब से आपको तीन सौ रुपए तो देना ही पड़ेगा, ठीक है। तो ये सारा कुछ जो है लोग यूज करते हैं, ज्यादातर ओवरड्यू होते हैं या फिर कैश निकालते हैं, या फिर अगर आप जाते हो कहीं पर जो है पेट्रोल डालते हो तो यहां देख सकते हो पेट्रोल का जितना भी परसेंटेज देना पड़ता है उसका एक परसेंट सरचार्ज वेवर हो जाएगा, मतलब माफ हो जाएगा, एक परसेंट आपको कम देना पड़ेगा। अब पेट्रोल पंप में आपको कितना परसेंट यहाँ पे दो से लेकर तीन परसेंट के बीच में काट मतलब लेता होगा चार्जेस, तो वहां पे जो है आपको एक परसेंट का कमी आ जाएगा। तो जितना भी मतलब इंपॉर्टेंट था वो मैंने कवर कर लिया। आई होप आपको समझ आ गया होगा कि चार्जेस के बारे में, मतलब चार्जेस के बारे में आपको ज्यादा फोकस करना है, आपको ये सारे बेकार यूज नहीं करनी है। अगर आपको डिटेल समझ नहीं आती ना तो आप जो है मेरे को इंस्टाग्राम पे मैसेज करना, कौन सी प्रॉब्लम है मैं आपका सॉर्ट आउट करने की कोशिश करूंगा। Instagram link in the description. साथ ही साथ जो है आप मेरे को टेलीग्राम पे ज्वाइन कर सकते हो, टेलीग्राम का लिंक भी डिस्क्रिप्शन में है। तो गाइस यहाँ पे मैं अपना एक्सपीरियंस बताऊं ना तो मेरा एक्सपीरियंस इस वाले कार्ड के साथ धांसू रहा। इसके अलावा जो है मैं एच डी एफ सी बैंक का क्रेडिट कार्ड यूज करता हूँ, रिगालिया फास्ट, लेकिन उससे भी काफी ज्यादा बेहतर मेरे को ये वाला कार्ड लगा। और यहाँ पे मैं मैक्सिमम टाइम जो है इस वाले कार्ड को प्रीफर करता हूँ अदर देन जो है मेरा रिगालिया फास्ट कार्ड। तो अच्छा भी इसलिए रहा क्योंकि मैंने जो है अपने मतलब एक साल में जितना दिन मैंने यूज किया कभी भी मैं ओवरड्यू नहीं बना और मैंने यहाँ से कैश एक ही बार निकाला था, ठीक है। पता भी नहीं था उतना कुछ, मैंने जो है रिसर्च भी नहीं किया था कि कितना चार्जेस वगैरह पड़ेगा, तो मैंने ओनली फाइव थाउजेंड का कैश निकाला था। तो सम, मतलब कितना चार्जेस लग गया था यार। उसके बाद से मैंने कभी भी कैश नहीं निकाला। तो ये मेरा गलती था कि मैंने कैश निकाला। आपको कभी भी कैश नहीं निकालना है। आप, अगर आपको बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट, बहुत ज़्यादा पैसे आपको ज़रूरत है ना, तो आप इसको किसी भी वॉलेट में ऐड करना, ताकि आपको दो तीन परसेंट का यहाँ पे चार्जेस लगेगा। ऑब्वियसली आपको दो परसेंट का चार्जेस लग जाएगा। पेटीएम में ऐड करोगे तो समथिंग आई थिंक दो परसेंट का चार्जेस लगेगा। मंथली जो इंटरेस्ट रेट होते हैं वो यहाँ पे नहीं लग रहे हैं, क्योंकि फिफ्टी डेज आपको मिल जा रहे हैं अगर आप वॉलेट में ऐड कर रहे हो तो। तो उस वाले केस में आप वॉलेट में ऐड कर सकते हो अगर आपको बहुत ही ज्यादा जरूरी है तो। बात करें इस वाले कार्ड की एलिजिबिलिटी, तो एलिजिबिलिटी बहुत ही मतलब बहुत ही कम है, ठीक है। 700 प्लस सिबिल स्कोर होना चाहिए, दैट्स इट. 700 प्लस अगर आपके सिबिल स्कोर है तो आपको जो है कोई नहीं रोक सकता इसको लेने में। लेकिन गाइस जो आप अप्लाई करते हो ना, तो अप्लाई करते टाइम एक स्ट्रेटजी आपको फॉलो करना है, अपना ऑक्यूपेशन सैलरीड ही डालना, ठीक है। अगर आप सर्विस नहीं करते तो भी आप सैलरीड डालना। अगर आपका जो सिबिल स्कोर है 750 प्लस है तो आपको मिल जाएगा, कोई भी डॉक्यूमेंट आपको देने की जरूरत नहीं पड़ेगी, क्योंकि मेरे को जो है देने की जरूरत नहीं पड़ी थी। अगर आप जानना चाहते हो कैसे अप्लाई करना है तो उसका भी वीडियो लिंक डिस्क्रिप्शन है, तो आप जाके चेकआउट कर सकते हो उस वाले वीडियो को। वर्किंग प्रोफेशनल अगर आप चूज कर रहे हो तो उस केस में आपको आईटीआर देना ही पड़ेगा, ठीक है। तो आईटीआर जो है रेडी रखना अगर आप वर्किंग प्रोफेशनल मतलब सिलेक्ट कर रहे हो तो। एक आईटीआर होना चाहिए और एक सिबिल स्कोर जो है 700 प्लस होना चाहिए, दैट्स इट. अब आते हैं फाइनल वर्डिक्ट की। तो मैं देखो यहाँ पे मैं कहूंगा, क्योंकि मेरा एक्सपीरियंस इसमें बहुत अच्छा रहा और मैं भी सोच रहा हूं कि अगर आप ऐसे मेंटेन करके चलोगे, आप ओवरड्यू मत होना और कैश तो मत ही निकालना, ठीक है। तो इतना अगर आप मेंटेन रखते हो तो आपको साथ ही साथ जो है आपको बहुत सारे रिवार्ड भी मिल जाते हैं। लेकिन गाइस अगर आपको जो है अपना सिबिल मेंटेन करना है ना, तो जितना आपको लिमिट मिल रहा है ना उसका जो है आपको 40% ही यूज करना है, उससे ज्यादा नहीं यूज करना है, ठीक है। कैसे आपको जो है amazon pay ICICI bank credit card का लिमिट बढ़ाना है तो उसका स्ट्रेटजी मैंने बता दिया है, वो वाला वीडियो देखना चाहते हो उसका लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप जाके चेकआउट कर सकते हो, ठीक है। तो आई होप आपको डिटेल समझ आ गया होगा। इसके अलावा आपके माइंड में कोई भी क्वेश्चन हो, इसके ऊपर कोई भी क्वेश्चन हो तो आप मेरे को कमेंट में पूछ सकते हो, या फिर मेरे को इंस्टाग्राम पे फॉलो करके आप मेरे को मैसेज कर सकते हो डायरेक्ट, ठीक है। और साथ ही साथ जो है आप हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन जरूर से करना। तो इस वाले वीडियो में गाइस इतना ही, उम्मीद है अच्छा लगा, अच्छा लगा तो लाइक करो, शेयर करो, कमेंट करो। थैंक यू वेरी मच। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।